Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज फिर से लेके आई हूँ आज नई रेसिपी। तो फ्रेंड्स, अभी तो नवरात्रा का सीज़न चल रहा है, तो नौ दिन नवरात्रा रहता है, तो स्पेशल व्रत करने से कुछ ना कुछ खाने के लिए चाहिए। तो यदि आप उपवास करती हैं तो उसके लिए मैं कोई रेसिपी लेके आई हूँ, बहुत सिंपल sabudana का रेसिपी। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, यहाँ चार ठो मैं बॉईल किया हुआ आलू ले रखी हूँ और इसको पीसेस काट ली हूँ बड़े साइज़ में, मोटे मोटे। और यहाँ पर थोड़ा सा कच्ची मिर्ची ले रखी हूँ और यहाँ पर एक टमाटर और यहाँ पर ले रखी हूँ sabudana. तो मैं छोटा वाला sabudana ले रखी हूँ, तो इसको भिगो के रख दी थी। तो फ्रेंड्स, मैं ये सिर्फ वीडियो बनाने के लिए, दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा, क्योंकि मेरे पास sabudana नहीं था, इतना ही था, इसलिए मैं इतना ही वीडियो बनाई हूँ, वैसे नहीं बनाई हूँ। तो जैसे कि आप उपवास करती हैं उसके लिए मैं ये रेसिपी लेके आई हूँ कि बना के खा सकती हैं। तो यहाँ देखिए, sabudana को मैं दस मिनट पानी में भिगो के रखी थी और मैं इसका, इसको अच्छे से वॉश कर ली थी चार पाँच पानी से, तो इसका स्टार्च होते हैं वो निकल जाते हैं। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं ऑयल गर्म करने के लिए बैठा दी हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसको नॉन स्टिक में बनाएं, बेस्टर होता है जो ये चिपकता नहीं है sabudana. अब यहाँ पर मैं डाल दी हूँ गोटा जीरा और मेरा जो कच्चा मिर्ची है, कच्चा मिर्ची आप चाहे तो इसमें अदरक दे सकती हैं, आपका मन, और नहीं तो आप व्रत में अदरक नहीं खाती हैं तो ना दें। अब मैं यहाँ डाल देती हूँ टमाटर और जो मेरा आलू है, आलू दोनों एक साथ ही डालना है क्योंकि मैं इसमें टमाटर को गलाना नहीं है। अब मैं एक बार इसको एक बार मिक्स कर देती हूँ सारी चीज़ों को। तो जैसे कि फ्रेंड्स, मैं बार बार बोल रही हूँ, आप नवरात्रि में उपवास करती हैं तो एक टाइम जैसे खाना खाना पड़ता है, लंच करना पड़ता है या कुछ भी, तो आप ये बना के खा सकती हैं। और थोड़ा सा मैं यहाँ डाल दे रही हूँ हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैं यहाँ डाल रही हूँ धनिया पाउडर और यहाँ थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर। सारे मसाले को डाल के अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला डाल सकती हैं या नहीं तो नहीं। जैसे कि मैं अदरक का गरम मसाला के लिए बोल रही हूँ कि आप खाती हैं तो डालें, पर गरम मसाला ना डालें उपवास में। और फ्रेंड्स, अब मैं क्या कर रही हूँ कि यहाँ sabudana डाल दे रही हूँ और sabudana डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। अब फ्रेंड्स, इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। तो अब मैं क्या करूँगी, यहाँ डाल देती हूँ स्वाद के अनुसार नमक। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर तो जो नॉर्मल किचन में इस्तेमाल करते हैं नमक, वही मैं डाल रही हूँ सॉल्ट। आप चाहें तो जब उपवास के लिए, व्रत के लिए बना रही है तो आप इसमें सीधा नमक डालें, ये नमक ना डालें। तो जैसे कि मैं बार बार बोल रही हूँ कि ये उपवास के लिए जो व्रत करते हैं उनके लिए बता रही हूँ, तो इसमें सीधा नमक डालिएगा। नमक डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। और मिक्स करके फ्रेंड्स, अब मैं क्या करूँगी, इसको चार से पाँच मिनट अच्छे से मीडियम गैस पर पकाऊंगी। जो मेरा sabudana है अच्छे से पक जाएगा और ये खिला खिला अलग अलग हो भी जाएगा। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको अच्छे से पका ले रही हूँ। एक बीच बीच में चलाना है, तो आप इसको बीच बीच में एक बार चला दीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा चार से पाँच मिनट हो गया है और ये मेरा बन के रेडी है। और ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है।
और ये देखिए कितना खिला खिला बना है। तो आप इसको sabudana की खिचड़ी बोल सकती हैं, sabudana का पुलाव फ्रेंड्स अलग अलग तरीके से बनता है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मेरा बन के रेडी है sabudana का रेसिपी। और मेरा एक और रेसिपी है sabudana का, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा। और मेरी रेसिपी कैसी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि मेरे चैनल पर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. तब तक एक मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।